हेई बार दोस्तो केमचो मित्रो मजामाने चालो मित्रो आजे आपने तमारा गुजराती विशय ना पाठ्य पुस्तक नी अंदर पाना नंबर 23 उपर आवेल पाठ्य नंबर 16 जे मात्रू रदै पाठ छे बराबर एना स्वाध्याईनी आगल चर्चा करिये मित्रो आपने आनी पेलाना विडियो लेक्चर नी अंदर अभ्यासना प्रश्ण नंबर 12 तत्थवा स्वाध्याईना प्रश्ण नंबर 12 नी चर्चा करिये आजे आपने स्वाध्याईना प्रश्ण नंबर 13 नी चर्चा करिये बराबर स्वाध्याई प्रश्ण नंबर 13 पाना नंबर 13 जोए प्रश्ण त्रण निचेना रुडी प्रयोग ना अर्थ लखो एन्य अंदे जो रुडी प्रयोग च्याँ प्रथम रुडी प्रयोग आपेलों छे अही यही आज तमने मली जोशे आखे चकर आववा एटले बीकने लिदे बधु गोल गोल फर्तु देखावू आखे चक्कर आवा, एटले, बीकने लिदे बधु गोल गोल फर्तु देखावू, बराबर त्यार पछी जो ये, जीव अर्दो थाई जवो, अवे जीव अर्दो थाई जवो, एटले शु, तो एनो जवाब पड़ आई छेच, जो, जीव अर्दो थाई जवो, एटले, चिन एतरी जो, दिलनो टुकडो होवू, तो दिलनो टुकडो होवू, एनो जवाब पड़ तमने आई मली जशे, खुब वहाला होवू, दिलनो टुकडो होवू, एटले, खुब वहाला होवू, बराबर, एटले आपड़ो प्रश्ण नमबर त्राण, अईयां सोल थाई गयो, आखे चक्कर आववा एटले बीकना कारणे बदु गोल गोल फरवू जीव अर्धो थाई जवो एपण आपड़े जोईलिदू अने दिलनो टुकडो होवू एटले अत्यंत वाहलू होवू जीव अर्धो थाई जवो एटले चिन्ताथी विवाल थाई जवो वराबिर मित्रों आवे जो ये प्रश्ण नंबर चार नीचेना शब्दोना अर्थ लखो कर गठिया एटले के बलतननु लाकडू त्यार पची चे प्रागड फुटवू एटले सवार थवू त्यार पची चे ओसाण एटले याद अथवातो स्मरण अने खोड़ियू एटल शरीर के दे हो ओके त्यार पची जो ये प्रस्ण नंबर पाच नीचेना वाक्यों मा क्रिया विशेशन सोधो एमा जुओ पैलू अमे बिल्ली पगे आगल उपड़िया अवे आगल उपड़िया ए आगल चालवानी क्रिया छे पन कई रिते तो बिल्ली पगे एले क्रिया विशेशन आवशे बिल्ली पगे पैला वाक्यमा क्रिया विशेशन छे बिल्ली पगे त्यार पची बिजू जव एक सन्याशी सान्ती थी चाल्या आवे अवे चाल्या तो आवे छे पन कई रिते शान्ती थी एकले क्रिया विशेशन आवशे शान्ती थी त्रिजु मानसो मरे तो छे, पण कई रिते ।पो टप. एदले क्रिया विशी शनावशे तपो टप. चोथू जुवो, कोचला पाणीमा आम तेम जोला खाई रहिया हता हवे जोला तो खाई छे, बराबर कोचला चे इपाणीमा जोला खाई छे, पन कैदी तेम आम तेम, एदे क्रिया विशिशन आउशे आम तेम त्यार पची पाच मूँ पेलो माणस टाड थी थर थर द्रुजी रहयो छे अवे द्रुजे छे टाड थी पड़ कई रिते तो थर थर एले क्रिया विशिशन आउशे थर थर ओके मित्रों त्यार पची चे प्रस्न नंबर 6 सुचना प्रमाणे करो आप्रश्न नंबर 6 तमारे लखवानो नथी एटले के तमारे तमारा गुजराती विश्याई ना पाका चोपडानी अंदर पाठ नंबर 16 मात्रु रदाई एना शब्दात लखवाना चे अब्यास ना प्रश्न नंबर 12 स्वाधियाई ना प्रश्न नंबर 12 त्रण 4 अन्ये 5 एटलू लखवानो छे 6 सवाल लखवानो नथी ओके मित्रों तो आ हतु तमारू होमवर तमारे गुजराती विश्याई ना पाका चोपडानी अंदर अब्यास ना बे प्रश्नो अन्ये स्वाधियाई ना एक्थी 5 प्रश्नो लखवाना छे शब्दात साथे ओके चलो हवे तमारा पाठे पुस्तक मा पाना नंबर 54 उपर जही आपडे पाना नंबर 54 उपर छे पाठ नंबर 70 सुगंद कच्छनी एटले के आपड़ा गुजरात राज्येमा जे अलगलक प्रदेश चे चरोतर प्रदेश चे बराबर काठियावाड जे आपड़ो सवराष्ट्र प्रदेश चे बेराबर ने आपड़ो आ दक्षिन गुजरात जे प्रदेस छे उत्तर गुजरात प्रदेस छे एरिते कच पन आपड़ो एक प्रदेस छे जे गुजरात राज्येनु आगवो गर्व छे तो आ कच विशे आपड़े आ पाठ मा भणवानु छे सुगंध कच नी ए पाठ ना लेकी काचे डॉक्टर दर्षना बेन धोलकिया जे लेकी काचे एमनो जन्म अज्यारमी जान्यू वारी ओग्नी सोने 62 ना रोज थयो हतो जोई आपड़े डॉक्टर दर्षना चमनलाल धोलकियानो जन्म कच जिल्लाना भूजमा थयो हतो पाठ पन कच्च विशे लख्यो छ अने लेखीकानो जन्म पड़ पाचो कच्छ मा भुजमा थयो हतो जो ये तेमने नरसीह चरीत्र विमर्ष त्यार पची महाभारत चरीत्र विमर्ष आठे पहर आनंद रे पची लख्यू छे परिचय पर्व जेवा चौदेक पुस्तको लख्या छे हाल तेवो कच्छ युनिवर्सिटी मा भाषा भवन ना गुजराती विभाग ना अध्यक्ष अने प्रोफेसर तरीके सेवारत छे मतलब के कॉलेज मा पोते हजी पन शेक्षणिक कारिय करावे छे डौक्टर जयंत खत्री बकुलेश पारितो कुमार पतेल विवेचन पारितोशिक तेमने प्राप्त थय छे मतलब के गणा बदा साहित्यना एवड पने प्राप्त थय छे आ एकम मां पत्रना माध्यम थी एलेके आखो पाट पत्र स्वरूपे लखायेलो छे आ एकम मां पत्रना माध्यम थी कच्छ ना जोवालायक स्थलोनी माहितीनु रस प्रद शैलीमा एलेके मजा आवे ए रिते वरणन करियो छे कच्छ नी भवगोलिक स्थिती पण सुन्दर रिते आलेकी छे प्रस्तुत एकम इटले कि आ पाट कच्छ नी विशेश तावनो परिचै करावे छे आपडे रुबरु कच्छ मा फरवा न थी गया परन्तु आ पाठ द्वारा आपणने कच्छ नी विवीद भवगोलिक तेमच फरवा लायक स्थलो विशेनी माहिती प्राप्त थाय छे आ आखो पाठ कई रिते लखायो छे पत्त्र स्वरूपे लखायेलो छे बराबर एटले के तमारामा पत्त्र लेखन अंगेनी पन समझाण आवे जोईए बराबर सर्व प्रथम छे डॉक्टर दर्शना धोलक्या न्यू मेंट रोड पैरिस बैकरी पासे भूज कच्छ आया लेखी कानू सरनामु आप्यु छे एनू सरनामु जमनी बाजु ए खुणामा आवे एटले आ तमारा पुस्तक बाजु जो आ तमारो डाबो हाथ थाई औने आ तमारो जमनो हाथ थाई एले हम्मेसा पत्र लेखन करनार व्यक्तीना जमना हाथ बाजु उपरना भागे खुणामा पत्र लेखन करनार व्यक्तीन पत्र लखनार नू सर्नामू, आवे, माटे अईया डॉक्टर दर्शना बेन धोलक्यानू सर्नामू, हशे, त्यार पछी जुए, प्रिय सव मित्रू, बराबर कारण के ए आपणने जणावी रहाचे, एटला माटे शब्दवा परियो छे, बराबर अईया आपणने जणावी रहाचे खरा, पण एम छता, ए पत्र कोने लखे छे, सव मित्री, बराबर प्रिया, सव मित्री, मोटी बहेननू, खुब-खुब वहाल, एले के दर्शना बेन छे, ए मोटी बहेन छे, औने सव मित्री, ए नानी बहेन छे, एटले पोतानी नानी बहेनने, पोते पत्र द्व लगाविये छिए ज्यारे कोई वडिलने मोटाने कोई ने आपड़े पत्र लगता होई तो आपड़े पुज्य वंदनिय बराबर एवा बधा शब्दों लगावता हो ये छिए ज्यारे मित्र होई अथवा तो आपड़ा थी नाना भाईबेनने पत्र लग्ये त्यारे प्रि ये शब्द लगाविये एटला माटे एमने अहिया प्रिय सव मित्री मोटी बहेंनु खुब-खुब वहाल एवु लख्यू छे थोड़ा समय पहलाज पुरा थयेला लामबा वेकिशन नी याद हजू पन तने सतावती हशे लेके सव मित्री थोड़ा समय पहला वेकिशन माट करवा माटे आवी हशे खरूने वळी आवनारा दिवाली वेकिशन मा थनारा कालपनिक प्रवासना स्वपना तारी रात्रीने मिठी बनावता हशे एक वार वेकिशन पुरु थायू हवे दिवाड़ना वेकिशन मा क्या फरवा जाईशू ए विशेतू अत्यार्थीच प्लानिंग करती हो इश्खरूने ओके मित्रो आपड़े आज ना विडियो लेक्चर नी अंदर अहीं अटकिये छिये दर्षना बेननु सर्नामू तेमनी नानी बेहनने जेरीते संबोधन कर्यों ते अन्य आ प्रत्थम बेलेती त्या सुधीनों आपड़े अब्यास कर्यों वदू आ पत्रनों अन्य कच्छनी भाउगोलिक तेमच फरवा लायक्स थलोनी माहिती आपने आगलना विडियो लेक्चिर माँ मेरे विशू के